जिस होली के तिवहार को पूरा देश हर्शो लास समनाता है क्या कोई जानता है कि इस तिवहार की कहां से शुरुआत हुई थी? इस्तिवहार की शुरुवात बुंदेल खंड के 6 जनपत में इस्थित एरच नगर से हुई थी और उसके बाद से पूरे देश में इस पर्व को मनाया जाने लगा पुराणों की माने तो एरच नगर राजा हिर्णा कश्यक की राजधानी हुआ करती थी यहीं पर होली का भक्त प्रहलाद को अपनी गोद में लेकर आग में बैठ गई थी जिसमें होली का जल गई थी लेकिन प्रहलाद को कुछ भी नहीं हुआ था कहा जाता है कि तभी से होली के पर्व की शुरुवात हुई एरच में आज भी इस परंपरा को स्थाने निवासी, फाग और गानों के साथ हर्षर लास्य नगर में शोभा यात्रा निकाल कर मनाते हैं एरच नगरी अतिप्राचीन नगरी हैं बिसुकी पहली राजधानी के नाम से इसको जाना जाता है और होली जर से अनूथे तेवहार का उदगम इसी एरच नगरी से हुआ है इस नगरी को भक्ष पहलाद की जन्म स्थली के नाम से भी जाना जाता है तो हरन्यकस्यपू ने जब देखा कि उनका पुत्र पहलाद भगवान विश्णू की भक्ती में देन रहता है मैं छोटा सा चार-पांच बर्स का बालक तो यह बात उन्हें बड़ी खराब लगी और उन्होंने पहलाद को समझाने बजाने का बड़ा प्रयास किया लेकिन पहलाद जी के मन में अग्वान विश्णू के प्रती ऐसा वक्ती का बीज अंकुरित था कि वो मिटने वाला नहीं था तो हरन्यकस्यप ने कई सारे प्रयास पहलाद जी को मारने के भी किये कि ऐसे पुत्र की मृत्यू हो जाये तो ठीक है लेकिन अग्वत किरपा से यहनों ने जितने भी यतन किये किसी में सफल नहीं हो पाए बसाक तो भोजन कराये काले नांग से डसाया यहां पास में इससे ग्राम दिकॉली है उसमें जो दिकांचल परवत है उस परवत की चोटी से नदी में ठिकवाया लेकन बेतबा मा की गोद में पहला जी जैसे एक बच्चा मा की गोद में रहता है इस तरीके से बेतबा माना सकुसल पहला जी को वापस कर दिया इसके बाद रनकस्प की एक बेहन थी होलका तो होलका जी को ऐसा रनकस्प उने कहा कि तुम्हें ब्रह्मा जी का दिया हुआ चीर है जिससे तुम अगनी में नहीं जल सकती हो तो तुम पहलाद को गोद में ले करके अगनी में बैठ जाओ ताकि ये पहलाद जल जाए और इसका जीवन समाप्त हो जाए होलका जी ने खरंकसर की बात मान करके असा ही किया लेकिन एक भाव इसमें मिलता है कि होलका जी चुकि पहलाद की बुगा थी और बुगा को भतीज अपना बड़ा प्यारा होता है तो उन्होंने पहलाद जी को जैसे ही अगनी जली तो अपना चीर निकाल करके पहलाद जी को उड़ा दिया और खुद जल गए तो जब पहलाद जी उस चिता से भी सकुसल बापस बाहर निकले और होलका जी जल गए तो बाहर जो उनके बंदू बांदा पहलाद को मित्र दुकी हो रहे थे तो उन्होंने पहलाद को सकुसल देखा तो एकड़म खुसी से जूम उठे और वहाँ पर जो राख बगएरा उनकी पड़ी थी चिता की रंग कलर जो भी था तो एक दूसरे को खुसी में उड़ा करके लगाया और ये जो कारीकरम बहां हुआ इसी कारीकरम को आज पूरी दे से जुड़ी पौरानिक कथा की हमाशा करते हैं कि आप इस विशेश जानकारी को और भी लोगों के साथ साजा जरूर करेंगे इसी तरह की जानकारी पाने के लिए जुड़े रहें लोकल वोकल के साथ अगर आपने हमारा अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो प्ले स्टो